वाहि गुरु जी का खलसा वाहि गुरु जी की फते गुरु प्यारी गुरु सवारी पर्मसतकार जोकसा संग जीव आज दास तंतन बबन नान सिंग जी दे संगतान दे नाड की ते समय समय ते जो परवचन है उन्हा सारे बचनादी जो सार अंस है आप सारी इसां संगतां दिनार साजा करता है सो एक बचनमा पुर खानदा सगा संगतां दे प्रती ओए सी के अगर किसे इंसान दा नेक सवा हो वे तो फिर केंदे उस नेक स्वा इनसान वाले नू मित्र लबन दी लोड नहीं पेंदी क्यों? क्योंके नेक स्वा आदमी नू दी जन्गी दी बेट चंगे मित्र जेड़े या ओ आपड़े आपी मेंडने शुरू हो जानदे सो अगला बचनमा पुर्खांदा सगा के जेड़े गुर्सेख गुरू सहवाना शिहीद सिंगा और संता महात्मा दी कदर कर देया आदर कर देया उना नू अतनी ही समात ओ ज्यादा बख्शेश दे रूप दे बच पराप्त हो जान दीया सो अगला बचनमा पुर्खांदा सगा अगला बचनमा पुर्खंदा है के मेरी मेरी करदा बन्दा अखीर जंदिकी देवेच मर जन्दा है पर जोड़े वाहिगुर वाहिगुर कर देया वो अखीर देबच एस संसार समंदर तो तर जन देया अगला बचनमा पुर्खनदा हैगा कि जन्दगी चे माया गई तो समझो कोश ने गया सेथ गई तक कोश चला गया पर अगर गुरु दे उते शर्दात पुरोषा चला गया फिर केंदे सब कोश चला गया अगला बचनमा पुर्खनदा हैगा कि वाहिगुर शब्दी कमाई असल दे बेच ए दरगाही टेक्ट हैगिया ए बड़े पा गांबालयानू प्राफ्थ हों दिया ते जेना दे पाग बहुत उच्छे हों अगला बचनमा पुर्खनदा हैगा प्रमेशर दे चर्ना दे नल जुड़या जीवनमा ते चर्ना तो टूट जणा यूं मौत हैगिया संत माप पर खदास दे सी के जो गुर्णान के दे जी दे चारना देनल जुड़या रहेगा हना के दे भी ओ बचया रहेगा नहीं तो दूसरा ओ दुरड़या जाएगा अगला बचनमा बबना सुनदा हैगा की कोई भी महातमा जेदे अंदर परमेशर देई पै है बंद गी पजन संमरन그램 है एह जे महातमा नु नमसकर करनी सीजन मोना एदेनल कें दे हम में दूर हो जन देद्धा in एक बड़ा फैदा है यहा कि जिस महातमा नो उसी सीसन मौन दे या उस महातमा बलो कीती होई कमाई दे बेचो कोश हैसा सीसन मौन वाले दी भी चोड़ी दे बेचा अपने अब चले जनता है सो अगला बचनमा पुर्खंदा हैगा कि दन्यावी मोध ही जड़ी खेच होआना असल दे बेच ए मुगती ले बिगन कारी हों दी या ते मोध शुटन दे नाड ही अरा बजेडा है वो परमेशर उस निशकाम आदमी दे नाड अपने आप ही प्यार करन लग बेंदा है सो अगला बचनमा पुर्खंदा हैगा कि किसे भी आदमी नो शान्ती प्रावत ओदों होवेगी जो दों ओ आदमी अमरत बेले उठके नाम पजन सिम्रन करेगा क्योंके अमरत बेले दा जड़ा शान्त वातावर्न है ये उस दे हर्दे दे विच एक बहुत डूंगा प्रवाबना देंदा है इस करके ये जड़ी शान्ती दी क्रिया है ये बहुत चर तक सथाई रूप दे विच ओदे हर्दे दे विच रेंदिया सो अगला बचन माप पुर्खनदा है कि जेड़े गुर्षिक तनगुरु गरामसाब जी दी पूजा कर दे ये उननुफे किसे होर देवी देवतियां दी पूजा कर दी लोड नहीं पेंदी क्यों क्योंके तनगुरु गरामसाब दी बानी मूल है जे में कोई द्राक्त पत्यां तक अपे पहुंचान दा हैंगा सो अगला बचन माप पुर्खन दा है गा कि जेड़े वाही गुरु दा स्वास स्वास जाप कर दे ये होच जेड़े पराणियां वो नरंकार दी दरगादे विचपरवान हो जान दे नुना दा जेड़े हर स्वास है वो सफल कि अगर कोई परचारक होवे अगर उप परचारक अपना जीमन उचा ते सुचा रखे तो फिर किन दे ओदी कही होई गल जड़िया हर एक प्राणी दे दिल दे उते असर रख दिया सो अगला बचन माँ पुर्खांदा हैगा कि नाम जपन तो बगएर बकी जड़िया जप तप पूजा हैगी है असल दे बच इस सब सिफर है क्यों कि जड़िया नाम जपना है वो एका है तो एक है तो बगएर बकी जड़िया मर्जी सिफरां कठी हो जड़िया हो जड़िया जोड़ है फिर भी सफर ही निकड़ेगा तो अगला बचन माँ पुर्खंदा हैगा कि तानगुर्णानक साथ महाराज ओ कम करा वो जेड़ा कम आप जीनु पहुंदा है तो जेड़ा कम आप जीनु नहीं पहुंदा उस कम देबचे तोसी बिगन पावो ये माँ पुर्खंदा बचन जीड़ा अकसर संगत बेच होंदा से तो अगला बचन माँ पुर्खंदा हैगा कि जेस भी ब्यक्तिदा बेभार शोद नहीं हैगा कि इन्दे फिर ओदा जीड़ा परमार्थ है ओभी कदी शोद नहीं हो सकता है अगला बजनमा परखनदा हैगा, कि जड़ी होमें है, एस होमेंनों पैरांदा जोड़ा मनावों, ते जड़ी निमरता है, एछ नउ अपने सर्धी दस्तार मनावों, और खास करके, जद गुरु कर जाणना होबे, संग छे जाना होबे, ते होमें रूपी जोड़ा बार अता जड़िया अपने सीश्ते सुजा के फिर संगते बिच बिठो अगला बचनमा पुरुखंदा हैगा कि जड़ा पजन से मरना हो नहां न एस पजन से मरननों तेल दी तारा मनाओ क्यों क्योंकि जड़ी पाणी दी तारा हुंदिया कदी भी टूट सकतिया पर तेल दी जड़ी साथ अपजोग करो ते ए साथ अपजोग समेंदा सेवा ते नाम चंतन दौआ होंदा है ते जिस दे नार मन हमेशन चड़ दियां कला मिच रहिंदा है सो अगला बचनमा पुरुखंदा हैगा कि संसार दे कार बिहार करदेयां तन्द्यां दे बिच खच्चत होंदेयां कि दे ए जड़ा अपना फर्ज है जेसनों भी पूरा करो पर ए दे बिच कदी भी नाम चंतन ना शड़ो क्योंकि नाम चंतन करन बाड़े जड़े गोर सक है तन्दे आ दे बिच उन्हादा मान फिर दुनिया दे जिनने भी कामकार है गया उन्हादे बिच कदी खचत नहीं हंद है तो अगला बजनमा पुर्खंदा हैगा कि जो दुख होआ उस दुख नू परमेशर दी दात समझो ते अगर को ते कोड़ संकटा जबे तो उस कोड़ संकट नू उस वाहे गुरु जी दी किरपा समझो ते एस समय नाम चंतन दी संबाड़ जड़िया उपने हर्दे दे संबाड़ के रखो तो फिर किंदे उस संकट तो मुक्ती हो जोगी ते वहे गुरु दी जड़ी प्रसंता है गिया उस प्रसंता दी पतरता बहुत शिगर प्राफ्थ हो जान दी या सो अगला बचनमा पुर्खंदा हैगा के जड़े प्राणी अपना नेत नेम कदी ने शाड़ दे हमेशा अपने नेत नेम दे बच अपनी सोर्त नो टका के रख देया किंदे फिर उना दी जड़ी गुरु है वो पहल दे अधार दे ते संबाड़ा है सो अगला बचनमा पुर्खंदा हैगा के दुनिया दे विच जो ब्यक्ति इनसान दी समुच्चे जग्त लकाई दी सेवा कर देया तो फिर एहो जे ब्यक्तिया नू ओस रभी दरगा दे विच मान इज़त बढ़ियाई प्राफ्त हो जा दिया सो अगला बचनमा पुर्खंदा हैगा के जो प्राणी अपने हिर्दे दे विच समुच्चे जग्त दा पला मंग देया फिर केंदे ओस पलाई दे अंदर एहो जे प्राणी दा कोई भी आदमी जीन दे जी उनना दा नकसान नहीं कर सकता ते मरंतों बाद उनना दा की कोई नकसान करेगा तो अगला बचनमा पुर्खंदा हैगा के पाई ज़ंदी दे वीच काम करो लो मोह हंकार एड़े बड़े शत्रू नहीं जड़ा बड़े शत्रू वो टाड़ी सोस्ती आलस ते काड़ी होनदा है इस करके सोस्ती ते काड़ी एदा किन्दे त्याग करो जड़ी तरक्किया बहुत शिगर हो जोगी सो अगला बजनमा पुर खंदा हैगा कि उपाई गुरु का रदे बेचा आके नाम जपना हैगा क्योंकि नाम जपन दे नाड सुर्तती अकागरता शेती बन दी है साबदानता शेती युदी है नाम ही आदमीनों साबदान करता है ते सुर्तत दे बेच उच्चा लेके जानदा हैगा सो अगला बजनमा पुर खंदा हैगा कि जो गुर सेख अमरत बिला संबार देया यहोजे गुर सेखा फर मेशर दी नजर दे बेचे रइंदेया ते उन्हा दी जड़ी रख्या है गिया वाहिगुरू हमेशा पैल दे अदार दे उते करदा हैगा सो दास मा पुर खंदे इन्ने ही बचन आप सारीयों संगता दे नल संजा करदा होया खिमा दा जा चुकवा जी वाहिगुरू जी का खलसा वाहिगुरू जी की फते